नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका नेहा एडुकेटर चैनल में। आज हम सॉल्व करेंगे DSSSB librarian exam जिसकी पोस्ट कोड था 206/14। इसका आ, जो आपको सोल्यूशन है इस वीडियो में मिलने वाला है। और बाकी जो एग्ज़ाम में आपके ऑल इंडिया लेवल पर जो हुई है, आपको काफ़ी सारे पेपर सॉल्व पेपर मिल जाएंगे इस चैनल पर, जिससे कि आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। लाइब्रेरी साइंस का तो ऑलमोस्ट सिलेबस सभी में सेम होता है, चाहे वो कहीं भी एग्ज़ाम हो। और इसका PDF जो है आपको telegram channel पर मिल जाएगा, वो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। प्लेलिस्ट आप चेक कर सकते हैं लाइब्रेरी साइंस से रिलेटेड। तो चलिए देखते हैं आज का जो पेपर का सोल्यूशन। तो ये आपका पेपर है, इसमें आप देख सकते हैं पोस्ट कोड 206/14। तो इसमें आपके 200 क्वेश्चन जो आए थे, पहला आपका सेक्शन ए में और दूसरा आपका सब्जेक्ट सॉरी सेक्शन बी है, उसमें आपके subject related question post specific. तो इस वीडियो में हम हम जो है 100 क्वेश्चन आपकी जो पोस्ट स्पेसिफिक क्वेश्चन है लाइब्रेरी साइंस रिलेटेड और कंप्यूटर साइंस रिलेटेड जो क्वेश्चन है कंप्यूटर रिलेटेड, तो वो हम इसमें सॉल्व करेंगे। अगर आप चाहते हैं सेक्शन ए का भी मैं सोल्यूशन वीडियो लेकर आऊँ तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो आप इसको इंग्लिश में हिंदी में दोनों में देख सकते हैं। इस पेपर को आज हम हिंदी में डिस्कस करेंगे, कुछ क्वेश्चन होंगे जिसको हम हिंदी इंग्लिश दोनों में देखेंगे। तो इसका सबसे पहला प्रश्न है, पुस्तकालय विज्ञान का द्वितीय नियम है, तो इनमें से कौन सा है? आप ऑप्शन पढ़ लीजिएगा, ऑप्शन मैं नहीं पढ़ूंगी। तो जिसका राइट आंसर है वो है आपका थर्ड ऑप्शन। प्रत्येक पाठक की एक पुस्तक होती है, तो ये क्या है आपका पुस्तकालय विज्ञान का जो है द्वितीय नियम है। पांच नियम जो दिए गए थे वो किसके द्वारा दिए गए थे? डॉक्टर एस आर रंगनाथन द्वारा, जिनमें से आपका द्वितीय नियम है वो क्या है आपका प्रत्येक पाठक की एक पुस्तक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुस्तकालय सॉरी पुस्तक व्यापार की प्रक्रिया को ठीक करने और पुस्तकालयों को पुस्तक आपूर्तिकर्ताओं द्वारा समान व्यवहार का अनुकरण कराने के लक्ष्य के साथ स्थापित संगठन था, तो वो कौन सा है आपका? इफ्ला है, बी ऑप्शन इफ्ला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी स्पीकिंग का संदर्भ है, एक टर्म है बी स्पीकिंग, जिसका अर्थ क्या है? तो वो है आपका पुस्तकों का आरक्षण। इसको आप एक बार इंग्लिश में भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर the term bespeaking refers to तो reservation of books. Next question है, भारत में किस विश्वविद्यालय ने एक वर्षीय पाठ्यक्रम पुस्तकालय विज्ञान में स्नातकोत्तर डिप्लोमा शुरू किया? तो ये किया समाचार सुपुर्दगी अधिनियम के अंतर्गत दक्षिणी क्षेत्र हेतु विधिक जमाओं का विशेषाधिकार किस जन पुस्तकालय को दिया गया? तो ये दिया गया था भारत के राष्ट्रीय पुस्तकालय। डी ऑप्शन का राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका, डीडीसी में भौतिकी हेतु वर्गीकरण संख्या है, फिजिक्स के लिए कौन सी वर्गीकरण की संख्या है? तो वह है आपकी 530। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुस्तकालय इमारत के डिजाइन का आधारभूत नियम है, तो वह आपके भविष्य में वृद्धि हो सके, उसमें लोचनशीलता हो, क्षेत्रों का प्रावधान हो, तो तीनों ही जरूरत है इसमें, तो डी ऑप्शन का राइट आंसर होगा। लूथर गुलिक ने डैश शब्द दिया है, तो कौन सा दिया है इनमें से? तो ये दिया है post corb, P O S D C O R B, तो ए ऑप्शन का राइट आंसर है। इसको आप जरूर ध्यान रखें, लूथर गुलिक द्वारा दी गई है ये। निम्नलिखित में से कौन सा पुस्तकालय के लिए राजस्व का स्रोत है, रेवेन्यू का? तो इनमें से कौन से सोर्सेज है रेवेन्यू के लिए? तो ये है आपके सरकारी अनुदान भी है, पुस्तकालय दंड और शुल्क भी होगा, प्रतिलिपिकरण सेवाओं, अनुवाद सेवाओं आदि से आय भी है, तो इसका ऑप्शन होगा डी ऑप्शन, उक्त सभी। अनुमान के रूप में भविष्य में दी गई अवधि के लिए अनुमानित आय और व्यय का परिचालन परिणामों का मद डैश कहलाता है, तो ये कहलाता है बजट। ब्राउनी चार्जिंग प्रणाली में डैश शामिल नहीं है इनमें से, तो अंतरण पर्ची जो है उसको हम शामिल नहीं करते हैं। तो उसमें आप देख सकते हैं तो ट्रांजैक्शन स्लिप होती है उसको इसमें ब्राउनी चार्जिंग सिस्टम में इंक्लूड नहीं किया जाता जा, आ, जाता है, तो जो इसका ए ऑप्शन है वो राइट आंसर हो जाएगा। डीडीसी में विषयों का ब्रह्मांड मुख्यतः डैश वर्गों में बांटा गया है, तो in DDC the universe of subject has been divided into dash main classes, तो ये बांटा गया है आपके दस भागों में बांटा गया है ये, B option. The Delhi public library was set up in, तो ये आ, कब स्थापित की गई दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी? तो ये की गई थी उन्नीस सौ इक्यावन में। नेक्स्ट है विद्युत का विधिक विविध कार्य करने के लिए कंप्यूटर द्वारा प्रयोग किया जाने वाला कार्यक्रमों का समुच्चय डैश कहलाता है, तो ये होता है आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर।
ए ऑप्शन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफ एफ आई डी वह निकाय है जो डैश का समग्र उत्तरदायित्व लेता है। तो वह है आपका यूडीसी सार्वभौमिक दशमलव वर्गीकरण। तो डी ऑप्शन का राइट आंसर है। एक पुस्तकालय में दस्तावेजों की सूची या इसके एक भाग में संकलन बनाने वाले डैश कहलाते हैं। तो ये कहलाते हैं पुस्तकालय कैटलॉग। तो इसका ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है। दृश्य श्रव्य पदार्थ हैं, तो ऑडियो विजुअल इनमें कौन कौन से हैं? फिल्म स्ट्रिप की बात करें तो वो केवल विजुअल है, वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो ये ऑडियो विजुअल दोनों है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा video recording. Bookmaking, photo charging, token charging, तो ये क्या है, कौन सी प्रणाली है? तो ये है आपका सर्कुलेशन सिस्टम है, परिचालन प्रणाली, बी ऑप्शन। संप्रेषण प्रक्रिया में बाधक है, तो संप्रेषण प्रक्रिया में भाषा अगर नहीं आती तो भी बाधक होगा, आर्थिक स्थिति, समय की कमी और उक्त सभी। तो उसको आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं, the barriers in the communication processes are, या फिर कौन कौन से हो सकते हैं। तो लैंग्वेज है, इकोनॉमिक्स कंडीशन भी है, और इकोनॉमिक कंडीशन के साथ टाइम लेकर आएंगे और समय की कमी भी है और ऑल ऑफ the above. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे सूचना संप्रेषण का एक अनौपचारिक चैनल कहा जाता है? तो इनफॉर्मल की हम बात करें तो उसे हम कहेंगे सम्मेलन प्रक्रिया में, सम्मेलन प्रक्रियाएं जो आपकी इनफॉर्म इनफॉर्मल होती है। तो उसका जो हम डी जो ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में जन पुस्तकालय अधिनियम नहीं है? तो जम्मू कश्मीर में जो है जन पुस्तकालय अधिनियम नहीं है। सूचकांक मेडिकस की आवधिकता है, तो ये होता है मंथली आता है ये, तो मासिक। मशीन के पठन योग्य रूप में अभिलेखों का संकलन डैश कहलाता है, तो ये कहलाता है आपका डेटाबेस कहलाता है।
समसामयिक विकास पर दस्तावेजों की समीक्षा पर आधारित विषय में अनुसंधान की साधारण दिशा एक का एक खाता कौन सा संदर्भ स्रोत जो है उपलब्ध कराता है इनमें से? तो ये कराता है आपका ट्रेंड रिपोर्ट जो होगी, तो बी ऑप्शन। ऐसा रंगनाथन के अनुसार श्रृंखला के सिद्धांत है, तो श्रृंखला के सिद्धांत है वो है आपके विस्तारण और अधिमिश्रण के घटने का सिद्धांत। तो उसका आप इंग्लिश में भी देख लीजिए। तो कौन सा सिद्धांत आएगा? Canon of decreasing extension and modulation. सार्वभौमिक दशमलव वर्गीकरण वर्ष किस वर्ष में जो है प्रकाशित किया गया था? तो ये किया गया था। सामान्यतः सूचना स्रोतों को निम्नलिखित श्रेणियों में बांटा गया है, तो ये बांटा गया है आपके प्राथमिक और तृतीय, सी ऑप्शन। मार्क पहली बार डैश द्वारा विकसित किया गया, तो ये कांग्रेस का पुस्तकालय लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस है, इसका पूरा नाम है लाइब्रेरी का सॉरी कांग्रेस का पुस्तकालय नहीं, लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस, ठीक है, जो कि कहाँ पर है? यूएसए में है। तार्किक परिचालक एंड और और नोट डैश द्वारा पहली बार विकसित किए गए, तो ये किए गए थे आपके जॉर्ज बुले द्वारा किए गए थे, सी ऑप्शन। प्रबंधन में एस्प्रिट द कॉप्स का अर्थ है, तो ये आपका फ्रेंच लैंग्वेज में है esprit de corps in management means, तो इसका मतलब होता है टीम स्पिरिट या फिर इसको कहेंगे टीम वर्क। तो ए ऑप्शन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहुंच संख्या का अर्थ है, तो वह है आपका एक पुस्तक हेतु अनोखी संख्या। तो असेशन नंबर मीन्स, तो ये है आपका unique number for a book, तो ए ऑप्शन का राइट आंसर हो जाएगा। अधिक समय लेने वाले प्रश्न और एक से अधिक संदर्भ स्रोत का प्रयोग सामान्यतः डैश कहलाता है, तो ये कहलाता है लंबी दूरी संदर्भ, सी ऑप्शन। सीडी रोम है, तो सीडी रोम क्या है आपकी?
तो ये आपका है storage device, B option. Network और भौतिक के बीच ओएसआई मॉडल की कौन सी परत होती है? तो ये होती है आपकी data link, B option, data link. निम्नलिखित में से कौन सा नेटवर्क प्राथमिक रूप से शिक्षा और अनुसंधान हेतु है? तो ये आपका E R net, A option, education research network. निम्नलिखित में से कौन सा नई एनसाइक्लोपीडिया ऑफ ब्रिटानिका का एक भाग नहीं है? तो वो जाएगा आपका प्री मीडिया जो है इसका भाग नहीं है, सी ऑप्शन। सी ए एस है तो ये आपकी समसामयिक या नई सूचना के प्रसार की प्रक्रिया है, A option. Current awareness service इसका फुल फॉर्म होता है। O L, O C L C का पूर्ण रूप है तो ये आपका online computer library centre. Web के एक साइट पर जाने के लिए पटल पर एक दस्तावेज आता है जो डैश कहलाता है। तो to visit a site on the web the screen displays a document call, तो उसको कहेंगे हम होम पेज। तो ये आपका होम पेज है, बी ऑप्शन का राइट आंसर है। नेटवर्क है एक, तो नेटवर्क क्या है? तो कंप्यूटरों के बीच परस्पर कनेक्शन, सी ऑप्शन। नेक्स्ट है यूएसए में पहला पुस्तकालय विद्यालय द्वारा शुरू किया गया था, तो ये मेलविल डीवी द्वारा शुरू किया गया था। सूचना के चुनिंदा प्रसार एसडीआई की संकल्पना के द्वारा शुरू की गई थी, तो ये की गई थी एच पी लोन द्वारा, हैंस पीटर लोन द्वारा, तो बी ऑप्शन। नेक्स्ट है आइजलिक डैश हेतु एक सूचना केंद्र है, तो ये आपका स्पेशल लाइब्रेरी, बी ऑप्शन।
रंगनाथन ने पांच आधारभूत श्रेणियों यथा ये व्यक्तित्व, पदार्थ, ऊर्जा, अंतरिक्ष और डैश की संकल्पना प्रतिपादित की। तो उसमें से कौन सा बच गया है? समय। तो सी ऑप्शन का राइट आंसर है। यूनिसिस्ट है, तो यूनिसिस्ट क्या है? तो ये है आपका सूचना के स्थानांतरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली। तो यूनिसिस्ट की आपको फुल फॉर्म भी पता होनी चाहिए, जो क्या है? United Nation International Scientific Information System. Integrated circuit में, इंटीग्रेटेड सर्किट डैश में प्रयुक्त हुए, तो कौन सी पीढ़ी के कंप्यूटर में जो ये प्रयुक्त हुए? तो ये हुए थे आपके तृतीय पीढ़ी के। ए ऑप्शन का राइट आंसर है। मैक कॉल्विन ने पुस्तक चुनाव की अपनी डैश को उन्नत किया, तो ये क्या गया था? मांग और आपूर्ति सिद्धांत, D option. Information services in library पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये आपके फॉस्केट डीजे। और तो इनकी जो इनके नाम की फुल फॉर्म वो भी आप जरूर ध्यान रखिए, डगलस जॉन फॉस्केट। पुस्तकालय का दूसरे पुस्तकालय से उधार लेना डैश कहलाता है, तो ये क्या कहलाता है? अंतर पुस्तकालय ऋण सेवा। इसको आप इंग्लिश में ध्यान रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इंटर लाइब्रेरी लोन सर्विस, ठीक है, इंटर लाइब्रेरी लोन सर्विस जो है इसका राइट आंसर है B option. Inter library loan service बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। Bibliothèque Nationale is the national library of, तो ये फ्रेंच वर्ड ही है, तो और ये कहाँ की नेशनल लाइब्रेरी है? तो ये फ्रांस की है। तो बी ऑप्शन जो है आपका इसमें राइट आंसर है। ड्रूरी सिद्धांत पुस्तकालय में डैश के साथ संबंधित है, तो ये है आपके पुस्तक चुनाव के सिद्धांत को लेकर के। और उन्होंने अपना क्या एक सिद्धांत दिया है, तो उनका सिद्धांत आप ज़रूर ध्यान रखिए, जो उनकी स्टेटमेंट है, to provide the right book to the right reader at the right time, कि सही समय पर सही पुस्तक एक सही रीडर को मिलनी चाहिए। तो ये इनका एक सिद्धांत था जो कि इन्होंने 1930 में दिया था। इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफिक एक डैश है, तो वह आपकी नेशनल बिब्लियोग्राफी। तो ए ऑप्शन। किसी भी क्वेश्चन को लेकर क्वेरी हो तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।
नेक्स्ट है समस्त आंकड़े बिंदुओं का मध्यमान है। तो आंकड़ों का जो मध्यमान जो हम लेते हैं डेटा में, तो वो क्या होता है आपका मीडियन होता है। तो इसका जो राइट आंसर है माध्यिका हो जाएगा। I think फिर से माध्यिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्यावहारिक कार्य पूरे करने के लिए एक कंप्यूटर और इसके सॉफ्टवेयर का प्रयोग करने की क्षमता है, तो वह है आपकी कंप्यूटर साक्षरता, ए ऑप्शन। एक वृहद भौगोलिक क्षेत्र पर फैला एक संप्रेषण नेटवर्क जो उपकरणों को जोड़ता है, तो वह आपका wide area network. C option का राइट आंसर है वाइड एरिया नेटवर्क। एक पुस्तक, अनुच्छेद, भाषण, रिपोर्ट, निबंध या अन्य कार्य की आवश्यक सामग्री का एक संक्षिप्त वस्तुनिष्ठ प्रस्तुति प्रस्तुतिकरण डैश कहलाता है, तो ये आपका संक्षेप कहलाएगा। ए ऑप्शन का राइट आंसर है। निकट रखे बार का छोटा लेबल जो कंप्यूटर द्वारा पढ़ा जा सकता है, तो वह आपका बार कोड होता है, बी ऑप्शन। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी की स्थापना डैश में हुई थी, तो ये हुई थी 1953 में। एक राष्ट्रीय निकाय जो जन पुस्तकालय को मुख्य वित्तीय सहायता देता है, तो ये है triple R F, Raja Ram Mohan Roy library foundation. उभयनिष्ठ संप्रेषण प्रारूप सी सी एफ डैश द्वारा विकसित किया गया, तो ये किया गया था लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस द्वारा। सी तो ये बनाया गया था कतिबो कम्युनिकेशन द्वारा, सी ऑप्शन। निम्नलिखित में से कौन सा संप्रेषण प्रक्रिया से नहीं जुड़ा है? तो उसमें कैटलॉग जो है संप्रेषण प्रक्रिया कम्युनिकेशन से संबंधित नहीं है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन हो जाएगा। वांछित परिणाम प्राप्त करने हेतु एक प्रणालीगत परिचालनों की श्रृंखला डैश कहलाती है, तो ये कहलाती है प्रोसेसर, ए ऑप्शन। एक तकनीक जो प्रोग्राम बजट और निष्पादन बजट को सर्वोत्तम तरीके से जोड़ती है डैश कहलाती है, तो ये कहलाती है आयोजना कार्यक्रम बजट प्रणाली।
निम्नलिखित में से कौन सा एक आउटपुट उपकरण नहीं है? तो कीबोर्ड जो है आपका इनपुट डिवाइस है, तो बी ऑप्शन का राइट आंसर हो जाएगा, आउटपुट उपकरण नहीं है ये। ट्रांसमीटर को संदेश के बारे में जानकारी का वापस भेजा जाना डैश कहलाता है। तो ये क्या हो जाएगा इसका फीडबैक, इसका राइट आंसर हो जाएगा। मॉडेम डैश के लिए आता है, तो मॉडेम की फुल फॉर्म है तो मॉड्यूलेटर और डिमॉड्यूलेटर, सी ऑप्शन। निम्नलिखित में से कौन सा एक पुस्तकालय नेटवर्क नहीं है इनमें से? तो अर्पा नेट जो है एक पुस्तकालय नेटवर्क नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सी एक वर्गीकरण योजना नहीं है इनमें से? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं which which one of the following is not a classification scheme. तो पहला अगर हम देखिए डीवी डेसिमल क्लासिफिकेशन एक क्लासिफिकेशन स्कीम है, तो फर्स्ट इसमें सही है। दूसरा अगर हम देखें यूडीसी भी है, इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन भी एक क्लासिफिकेशन स्कीम है, लेकिन अगर नेशनल क्लासिफिकेशन जो है वो क्लासिफिकेशन स्कीम के अंतर्गत नहीं आता है, तो डी ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब ये दोनों के नाम आपने सुने होंगे इन इन दोनों के। अब तीसरा जो है आपका, जिसको हम जानते हैं आर आई सी के नाम से, जो है आपका राइडर्स इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन, जो राइडर ने दिया था 1961 में, तो ये भी आपका एक क्लासिफिकेशन स्कीम है, लेकिन जो आपका डी ऑप्शन है वो इसका आ, ये क्लासिफिकेशन स्कीम में नहीं आएगा, तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो राइट आंसर जो है इसका डी ऑप्शन है, और इसके बारे में मैंने एक्स्ट्रा जो इन्फॉर्मेशन थी वो दे दी है। नेक्स्ट है, किसने कहा है कि विश्वविद्यालय कार्य का हृदय पुस्तकालय है? तो ये कहा है एस राधाकृष्णन ने, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी ने कहा है। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ए ऑप्शन। विश्वविद्यालय पुस्तकालयों के लिए सॉफ्टवेयर सॉल्व डैश द्वारा विकसित किया गया था। तो ये किन के द्वारा किया गया था? ये किया गया था आपका इन्फ्लिपनेट द्वारा। तो सी ऑप्शन का राइट आंसर है। विषय शीर्षकों की सूची पहली बार डैश में प्रकाशित हुई, तो ये हुई थी 1923 में। निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रोग्रामिंग भाषा नहीं है?
तो गूगल क्रोम सीधा सा पता है ये एक ब्राउज़र है, एक भाषा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज तो बिल्कुल नहीं है। तो डी ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। मद्रास विश्वविद्यालय पुस्तकालय में तीन कार्ड प्रणाली डैश द्वारा शुरू की गई थी या फिर किसके द्वारा शुरू की गई थी? थ्री कार्ड सिस्टम, तो ये किया गया था डॉक्टर एस आर रंगनाथन द्वारा। तो जिसका राइट आंसर है वो आपका सॉरी बी ऑप्शन है, तो मैं टिक कर देती हूँ। अब आपके कौन कौन से वो तीन कार्ड है वो भी आप ज़रूर ध्यान रखें। पहला तो आपको ध्यान रखना है कि रजिस्टर कार्ड में आता है, दूसरा आपका चेक कार्ड आता है और क्लासिफिकेशन इंडेक्स कार्ड आता है। तो ये तीन कार्ड है जो कि डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने बताए हैं। पहला कौन सा है? रजिस्टर कार्ड, चेक कार्ड और क्लासिफाइड इंडेक्स कार्ड, ठीक है। संजय सॉफ्टवेयर डैश द्वारा विकसित किया गया, तो ये किया गया था डेसी डॉग द्वारा। तो बी ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर है। इसकी फुल फॉर्म भी आपको पता होनी चाहिए जो क्या है आपकी defence scientific information and documentation centre. Bharat का राष्ट्रीय पुस्तकालय डैश में स्थित है, तो ये कहाँ पे स्थित है? कोलकाता में स्थित है, बी ऑप्शन। श्रृंखला प्रक्रियाओं में विषय अनुक्रमणिका प्रविष्टियों या विशेष शीर्षक डैश से व्युत्पन्न है, तो ये आपके एक दस्तावेज की वर्ग संख्या, A option. Library of Congress dash में स्थापित किया गया था, तो ये क्या आ, किया गया था 1800 में और 24 अप्रैल को जो है ये स्थापित किया गया था। पुस्तकालय में क्रम बनाए रखने की प्रक्रिया डैश कहलाती है, तो ये आपका सेल्फ रेक्टिफिकेशन होता है, अलमारी संशोधन। निम्नलिखित में से कौन सा एक भौगोलिक स्रोत जो है नहीं है? तो एनसाइक्लोपीडिया एक भौगोलिक स्रोत के लिए नहीं होता है। एनसाइक्लोपीडिया में आप किसी भी टॉपिक पर आ, सब सारी जानकारी एक ही में आपको मिल जाती है, वो आपका क्या होता है एनसाइक्लोपीडिया। तो डी ऑप्शन का राइट आंसर है। एक साहित्यिक, गणित, संगीतीय, नाटकीय और कला कार्य के रूप कार्य के रूप को सामग्री को प्रकाशित करने और बेचने का विधिक रूप से सुरक्षित अधिकार कहलाता है, तो वो होता है आपका कॉपीराइट, ए ऑप्शन।
Story hours for children dash का एक उदाहरण है। तो मेरे अकॉर्डिंग जो इसका राइट आंसर होना चाहिए संदर्भ सेवा होना चाहिए। बाकी आप इसका राइट आंसर भी बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में आपके अकॉर्डिंग। फॉर्मिंगटन योजना डैश से संबंधित है, तो वह आपका पुस्तकालय सहकारिता से, सी ऑप्शन। मिस्र की पुस्तक डैश की बनी थी, तो ये बनाई थी पेपारिस की, ए ऑप्शन। जिस लाइब्रेरी लैटिन शब्द लिबर से निकलना है उसका, जिसका अर्थ है, तो वह है आपका एक पुस्तक, बी ऑप्शन। एक पुस्तकालय जिसमें मशीन द्वारा पढ़े जाने योग्य प्रारूपों, प्रारूप संसाधनों का एक महत्वपूर्ण अनुपात उपलब्ध होता है जो कंप्यूटर द्वारा प्राप्त किया जा सके डैश कहलाता है, तो आपका है डिजिटल पुस्तकालय, बी ऑप्शन। एएसलिब के नाम से जाने जाने वाली जो एसोसिएशन 1924 में डैश से स्थापित की गई, तो उसकी फुल फॉर्म आपको यहाँ पर देखकर बतानी है। तो आपका association association of special libraries and information bureaus, तो ए ऑप्शन का राइट आंसर है। एफआईडी केंद्रीय कार्यालय डैश में स्थित है, तो एफआईडी का जो कार्यालय है वो कहाँ पर आपका, तो ये आपका हैग में है, तो डी ऑप्शन का राइट आंसर है। और हैग आपकी जो राजधानी है नीदरलैंड की है। कलकत्ता के इंपीरियल पुस्तकालय का प्रथम पुस्तकालय अध्यक्ष है, तो वो थे आपके जॉन मैकफार्लेन, ए ऑप्शन। निम्नलिखित में से कौन सी विधि भंडार सत्यापन हेतु प्रयोग की जा सकती है? तो पन, तो ये तीनों जो दी गई है वो तीनों ही भंडार सत्यापन के लिए की जा सकती है, तो इसका राइट आंसर जाएगा डी ऑप्शन। जब आप PDF से सॉल्व करेंगे तो आप आ, कोई भी क्वेरी हो हिंदी को लेकर के तो आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं, तो उसको आपको उससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी, आप डाउनलोड कर पाएंगे telegram channel से। यूआरएल का विस्तार होगा, तो यूआरएल का हो जाएगा uniform resource locator, B option. प्राचीन सुमेरियन द्वारा विकसित लेखन प्रणाली है, तो वह आपकी क्यूनिफॉर्म, ए ऑप्शन। एशिया और प्रशांत क्षेत्र में विज्ञान और तकनीक में सूचना के आदान प्रदान का नेटवर्क है, तो ये जाएगा आपका बी ऑप्शन।
एस्टिनफो। इंस्टॉक का विस्तार है, इसकी फुल फॉर्म आपको बतानी है। तो ये आपका है Indian National Scientific Documentation Centre, A option. नेवाक चार्जिंग प्रणाली अमेरिकी लाइब्रेरियन डैश द्वारा बनाई गई थी, तो ये बनाई गई जॉन कटन डन द्वारा, सी ऑप्शन। पीआरटी है, तो पीआरटी क्या है आपका? कार्य विश्लेषण, सी ऑप्शन। तो पीआरटी के आप एक तरह से फुल फॉर्म भी ध्यान रख सकते हैं, जो कि क्या होगी, द प्रोग्राम या फिर आप उसके कहेंगे प्रोजेक्ट, तो रिव्यू टेक्निक, प्रोग्राम या फिर प्रोजेक्ट रिव्यू टेक्निक। तीन कार्ड प्रणाली डैश हेतु प्रयोग की जाती है, आवधिक पत्रिकाओं के अधिग्रहण और नियंत्रण हेतु, ए ऑप्शन। ग्रंथागार वर्गीकरण योजना द्वारा खोजी गई, तो ये खोजी गई थी एच ई ब्लिस द्वारा, सी ऑप्शन। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राथमिक स्रोत नहीं है? तो प्राथमिक स्रोत जो है आपका शब्दकोश है, डिक्शनरी जो है प्राथमिक स्रोत नहीं है, तो ए ऑप्शन का राइट आंसर है, ये द्वितीयक स्रोत है। कंप्यूटर आउटपुट डिवाइस डैश का कार्य करती है, तो आंकड़े रखना, निर्देश, प्रसंस्कृत आंकड़े रखना, तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। तो ये हमने पूरा पेपर देखा है जो कि आपका सब्जेक्ट रिलेटेड ही क्वेश्चन इसमें किए हैं। अगर आप चाहते हैं सेक्शन ए का भी सोल्यूशन आपको चैनल पर मिले तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। काफ़ी सारे मॉक टेस्ट आप देखेंगे ऑथेंटिक सोर्सेज से आपको लाइब्रेरी साइंस के मिल जाएंगे, जिससे कि आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। उनके PDF अगर मैं कहूँ तो आपको telegram channel पर अवेलेबल है पहले से ही, आ, तो उनको भी आप जाके डाउनलोड करके सीधा प्रैक्टिस कर सकते हैं। वी एम ओ की बुक्स अवेलेबल है, उनको आप देख सकते हैं। लाइब्रेरी साइंस के लिए या फिर DSSSB librarian के लिए कौन सी बुक्स बेस्ट हो सकती है, उनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो आप उनको भी देख सकते हैं। कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, और साथ में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करने के बाद जो ऑल ऑप्शन आएगा उसको क्लिक कीजिएगा, ताकि आपको कोई भी नोटिफिकेशन जो आए वीडियो को लेकर के तो आप मिस नहीं कर पाएँ। So thank you for watching. और telegram channel पर जो आपको डेली बेसिस पर क्विजेस भी मिलती रहती है लाइब्रेरी साइंस को लेकर के, तो उनको भी आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। सो थैंक यू, आज के इस वीडियो में इतना ही। और जो बाकी जो आपके पेपर्स हैं वो भी आपको जल्दी ही चैनल पर मिल जाएंगे, जल्दी ही उनका भी सोल्यूशन मैं लेकर आऊँगी।